नमस्कार मेरे विध्यार्तियों आपकी मंगल कामना के साथ और आज एक नए पाठ के साथ मैं आपकी हिंदी पिशय की हिंदी अध्यापिका आपका हिंदी की इए कक्षा में हार देख स्वागत करती हूँ विध्यार्तियों आज हम कक्षा साथ वी में विशय हिंदी में पाठ्थे पुस्तक ज्यान सागर से उस राथ की बात इस पाठ का प्रतम भाग अध्यन करने वाले हैं उस राथ की बात इस पाठ के लेखक है मिथिलेश्वर इस पाठ के द्वारा लेखक ने अपने जीवन में घटित एक घटना का बहुती सुन्दर चितरन किया है कि वेक्ति के जीवन में कभी-कभी एक ऐसी अन्होनी घटना घटित हो जाती है कि जिससे मनुष्य का जीवन पूरी तरों से बदल जाता है ऐसी ही एक घटना लेखक के साथ भी घटित होती है उस घटना का वर्णर इस पाठ में लेखक ने बहुती सुन्दर किया है आईए पाठ की और बढ़ते है जिन्दगी में कभी कभी ऐसी अन्होनी घटना घट जाती है जो कि आदमी के आचार विचार को बदल डालती है मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ उस घटना को मैं कभी भूल नहीं पाता लेखक इस पाठ के द्वारा बताते हैं कि वेक्ति के जीवन में या उनकी जिन्दगी में कभी कभी ऐसी अन्होनी घटना घटित हो जाती है कि मनुष्य के आचार विचार विवभार पूरी तरह से बदल जाते हैं इसी तरह की घटना लेखक के साथ भी घटित होती है जिसे लिखक कभी भी भूल नहीं पाते हैं लिखक उस घटना का वर्णन करते हुए आगे बढ़ते हैं और कहते हैं एक दिन मैं अपने परिवार के साथ आराम कर रहा था एक दिन की बात है कि मैं अपने पूरे परिवार के साथ घर पर विश्राम कर रहा था तभी दर्वाजे पर किसी ने दस्तक दी दर्वाजा खट-कट आया मैं बहार जाकर देखता हूँ क्या देखता हूँ कि दर्वाजे के दहलीस पर मैं लेक उचेले कपड़ों में एक बुढिया खड़ी थी उसके कपड़ों में पैबन भी लगे थे जो कि हमें चितर में देख रहा है जो कि चहरे से बिकारी लग रही थी लेखक मन में सोचते हैं उसे देखकर कि यहां बिकारी है लाल रंग का कागच का टुकड़ा मेरी और बढ़ाती हुई बिलग कर रो उठी मेरा बेटा बहुत बिमार है लेखक बताते हैं उसके हाथ में एक लाल रंग का कांगज का टुकड़ा था जो की मेरी और बढ़ाती है और रोकर बिलग कर कहती है कि मेरा बेटा बहुत बिमार है डॉक्टर ने बहुत महंगी दवा लिखी है बताती है डॉक्टर ने बहुत किमती दवा लिक कर दी है मेरे पास पैसे भी नहीं है मेरी कुछ मदद या साइयता कर दीजिए भगवान आपका भला करेगा बिल्कुल भिकारी की तरह बात कर दी है बुड़िया की सहाब मुझे कुछ पैसे दे दीजिए मेरी मदद कर दीजिए भगवान आपका भला करेगा भगवान आपको आशिरवात देगा लेखक समझ गया लेखक कहते हैं कि मैं समझ गया भीक मांगने का नया बहाना है नया तरीका है अकसर लोग ऐसा ही करते हैं कभी धर्म के नाम पर पैसा मांगते हैं पाँ जाते हैं अर्थात इस तरह से मांग मांग कर उनके पास काफी पैसा ही खटता हो जाता है अर्थात वे विकारी नहीं होते हैं प्यारे विध्यार्तियों आपको उस रात की बात इस पाट का प्रतमभाग अविश्य समझ में आया होगा अच्छा अब जल्दी से अपनी कौपी और पेन लेकर आईए हां बिल्कुल सही पैचाना ग्रिवपाट प्रश्ण पहला बुडिया के पैसे मांगने पर लेखक ने क्या समझे हां? हाँ बुडिया के पैसे मांगने पर लेखक ने बुडिया को भीकारिन समझा अच्छा विद्यारतियो इस पाठ के दूसरे भाग के साथ मैं आपसे पुना मिलने आती हूँ